और महादे चैबोलेनाथ नमस्कार मैं शादना पांडे मागदर्शन पे आपका स्वाज़त करती हूँ दोस्तों मैं आज महतपुन विस है 2024 पे बात करने वाली हूँ कि 2024 आपका कैसा रहने वाला है क्या समस्याएं आएंगी क्या साउधानिया रखना है इन सब महत्पुन बातों पे चर्चा करने वाली हूँ लेकिन उससे पहले कुछ चीजे आपको बता देना चाहती हूँ क्योंकि राशिफल देखने से पहले ये चीजे जानना बहुत जरूरी है कोई भी किसी भी राशिका हो यदि आप राशिफल देख रहे हैं या फिर कोई मारक दसा या फिर कोई महा दसा चल रही है अंतर दसा चल रही है तो ऐसे में ये राशिफल आपको पूर्ड तया सटीक नहीं फल देगा लेकिन हाँ यदि ग्रहों की स्थती शामाने है तो निश्चित रूप से सत्प्रत्सत ये रासिफल आपके लिए काम करेगा जैसे मैंने 2023 के लिए बनाया था और विश्वास करिए आप लोग बहुत सारे लोगों पे सटीक आया और ये रासिफल बहुत सारे लोगों की मांग पे ही जा रहा है उमिद करते हूं कि आप इस बात को समझ गए होंगे और तब आगे चलिए और देख लेते हैं 2024 का रासिफल आप लोगों को बस इतना कहना चाहती हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है तो आप लोग लाइस जरूर करिएगा और चैनल को भी सासा सब्सकाइब कर लिजेगा चलिए सबसे पहले तो हम लोग बात करते हैं मेस की कि क्या कंडिशन रहने वाली है मेस रासी को कौन सी सावधानिया रखनी है पहले चीज तो जान लेजे कि अपरेल तक ब्रिहस्पती जो है वो आपकी ही रासी में रहेंगे मेस रासी में ये आगे की बाते आपको शमझ मे नहीं आएंगे लेकिन जो थोड़ा भी जोतिस जानते होंगे ग्रहों को जानते होंगे वो समझ सकते हैं तो मैं बता देती हूँ यदि आपको शमझ में नहीं आ रहा तो घबर आए नहीं पीछे की बात आप समझ सकेंगे ठीक है और सनी जो है वो 11 यानि कि 11 भाव जो कुं क्या रहने वाला है पहली चीज जो मैं मैं इस रासी को बताने वाली हूँ ये बताने वाली हूँ एक साउधानी कि आपको इस साल दिल से नहीं दिमाग से काम लेना होगा चीजों को थोड़ा सा पेसेंस से समझे एकदम से भावुक होकर हम किसी को कोई चीज कह देते हैं मतलब सोचते नहीं है कुछ देना है, कुछ कहना है, कोई डिसीजन लेना है और उस समय आप मेरी बात को गांठ माध कर रखे आप जहां पे दिमाग से काम लेंगे वो पूरे वर्स आप सफल रहेंगे पस्ताना नहीं पड़ेगा तो पहले हिदायत तो यह है जो कि आप लोग को धियान रखना है रासी के बारहवे में राहु है तो बारहवे यानि कि इस भाव में यदि राहु बैठे हैं तो आपका खर्च तो पूरे साल बढ़ेगा लेकिन घबराएं नहीं सनी जो गुरू जो है और सनी जो है वो आपको लाब कराएंगे सनी 11 में है तो खर्चे होंगे लेकिन थोड़ा सा सूब कारियों पे होंगे इस चीज़ को आप लोग को समझना होगा और यदि आप कहीं पैसे लगाना चाहते हैं और कोई प्रापर्टी लेना चाहते हैं या फिर आप कहीं इंसोरेंस वगर कोई लेना चाहते हैं तो इन चीजों में आपको अच्छी बचत इस साल देखने को मिलेगी तो यदि मन बना रहे हैं कुछ पैसे बचाना चाहते हैं दोनों माध्यम आपके लिए ठीक है दूसरे भाव में जो है गुरु है देखे मैं महत्पूर्ण जो ग्रह होते हैं उनके बारे में चर्चा करने हूँ तो दूसरे भाव में गुरु है जो कि बेहद सुब माना जाता है तो सम मिला कर देखें तो इस साल पूरे साल आपको भागय का साथ मिलेगा भागय आपका साथ देगा भागय का साथ देना क्या होता है आप थोड़ा सा प्रयास करेंगी वो चीज़े आपके लिए जादा बन कर लाब देंगी तो ओवराल मिला कर कहूं तो भागय आपका साथ देगा नौकरी करने वाले लोगों को स्थाई मतलब इस साल जो है जंजट नहीं का आप खुद बदलना चाहें तो बदलिए आपको कोई जॉब से निकालेगा नहीं तो एक तरह से ये आपके लिए स्थाईत्व की बात है और यदि आप खुद से नौकरी बदलना चाहते हैं तो आप मई के बाद ही प्रयास करें इधर जनवरी, फर्वरी, मार्च, अप्रेल तक आप नौकरी बदलने का प्रयास न करें नौकरी बदलना चाहते हैं तो मई से आप प्रयास करें और एक और बुरी ख़बर कहिए या फिर जरूरी जानकारी कहिए आपको परिवार पर जादा खर्च करना पड़ेगा परिवार में कोई ऐसा होगा जिसकी दवायों पर भी खर्च करना पड़ेगा और आपको थोड़ा सा क्या ध्यान रखना है तो दिखे क्रोधित मत होएगा मैं पूरे साल की बात कर रहे हूँ यदि आप इसको आराम से समझे न तो आपको किसी भी जोधिस के पास जाने की अवश्यक्ता नहीं होगी तो आपको क्या करना है कि क्रोध से बचना होगा दोस्तों क्रोध बिल्कुल भी आप मत करीगा क्रोधी हो करके आपका नुकसान होगा खर्च को आपको कंट्रोल करके चलना पड़ेगा ये ध्यान रखिएगा क्योंकि खर्ज नहीं कंट्रोल किये तो लोन लेना पड़ जाकता है संतान है तो सुख मिलेगा और यदि संतान प्राप्ती के लिए प्रयासरत है तो अपरेल के बाद खुसकबरी मिलेगी आपको संतान प्राप्ती के योग भी दिखाई दे रहे हैं वाहन, जमीन, जादाद और इस तरह की जो चीजे हैं इनके जमेले में न पड़े कोई बटवारे वगर की चीज चल रही तो टाल देजी अगर आप कम से कम मई तक भी टाल देते हैं तो आप इस समस्या से बिवाद से बच जाएंगे सिच्छा की बात कर लेती हूँ जो विद्यारती हैं वो टेकनिकल स्टूडेंट जो है उनको बहुत अच्छा इस साल फायदा मिलने वाला है और अप्रेल तक यदि आप कोई परिक्षा वगर दे रहे हैं तो उसमें जबरदस्त सफलता जो लोग नौकरी वगर के लिए प्रियास कर रहे हैं हो सकता है भगवान उनको सफल भी कर दे इतना अच्छा और जबरदस्त चांस है आपको बिद्यातियों के लिए एक मई से जो है वो आपको कुछ चीजों में ध्यान देना होगा जो परिक्षा वगर देंगे आपको उसमें जो है वो थोड़ा सा आपको अडचनी ज़्यादा आएंगी वलब चीजें आपको ज़्यादा समझना पड़ेगा थोड़ी समझ्याएं आगी आर्थिक पक्ष जो है वो आपका मजबूत होगा जिन लोगों को नौकरी नहीं मिला एक मई के बाद देखेंगे कि आपको रोजगार मिलेगा स्वास्त की बात आपके कर लेते हैं तो अपरेल तक आप अपने स्वास्त का ज़्यादा ध्यान रखेगा ठीक है और मई में मई में जब की गुरू परिवर्टित हो रहा है तो एक मई के बाद आपको कोई सारीरिक समस्याती तो उसमें देखेंगे कि शुधार आएगा और पति-पतनी की बात कर लेते हैं तो दामपत्य जीवन एक मई के बाद आप देखेंगे ज़्यादा बेहतर आपको दिखाई देगा और आपके जॉब आपका करियर ये सनी जो है मूल त्रिकोड में है और मूल त्रिकोड में होना ये आपके लिए बेहद सुब है तो सब मिलाकर कहना चाहती हूँ ये भाग आपका 23 की अपिक्षा बहुत अच्छा है 24 में ठीक है और 1 मई 2024 से आप अपने बिजनेस में बहुत अधिक सफलता देखेंगे ठीक है ये चीजें सब आप ध्यान देते जाहिए आप चाहे तो इसे नोट भी कर सकते है और कंपटीशन में जॉब में सब में आप प्रमोशन देखने को मिल सकता है तो एक तरह से देखिए तो आपको बस जौब यदी बदलना है तो एक मई के बाद आपको शावधान हो करके और अपना जौब बदलना है और जो लोग टेकनिकल फिल्ड से जुड़े हुए हैं उनके लिए तुम मैं पिछली बार भी बता चुकी हूँ फिर बता रहे हूँ कि आपका भाग्योदय ही समझी भाग्योदय होगा और ब्यावसाय करने वालों को भी पिछले इस वर्ष की अपेक्षा इस वर्ष जादा मुनाफा है हाँ यात्राएं अधिक होंगी जो लोग विदेश जाना चाहते उनके भी सपने पूर्ण होंगे ब्रिशवरासी का हाल लाव भाव के स्वामी जो है वो खर्च भाव में बिराजमान हो रहे हैं तो खर्चे तो इस वर्ष जादा होंगे लेकिन उसमें भी एक आप अच्छी कबर है कि ये खर्चे सुभकारियों पे होंगे और हाँ जो सुरुवात के चार महीने होंगे यानि जनवरी, फर्वरी, मार्च, अपरेल इन चार महीनों में थोड़े से खर्चे आपके जादा होंगे लेकिन उसके बाद आपके खर्चों पे यानि की अपरेल की बाद मैस से आपके खर्चों पे थोड़ा कंट्रोल लगेगा राहू लाब भाव में हैं वर्स भर आपको लाब भाव में ही मिलेंगे और इस वर्स यदि आप अपने दिमाग से काम करेंगे तो ज़्यादा लाब कमाएंगे चाहे नौकरी में है चाहे बेवसाय में है या किसी भी फिल्ड में है आपको इस वर्स बचत ज़्यादा कर पाएंगे लाब ज़्यादा कमाएंगे जो ऐसी चीज से जुड़े हुए है जो अपने बेवसाय से जुड़े हो उनको तो अधिक मुनाफा है और हाँ इस बार आपके लिए खुश खबरी है कि सस महापुरिश योग का भी निर्माण हो रहा है जो बेहत सुब है सनी जो है वो डाहू से दसवे हाउस में है जो कि आपके करियर में बहुत जबरदस्त सफलता देने वाले है तो ये चीज आपके लिए बेहत अच्छी और सुब है तो समझ लेजे इस बात को और मई से जो है वो संतान का भाग्य भी आपके उधर होगा संतान नहीं है तो आपको शंतान प्राप्ति के भी योग मिल रहे है और कोई नई ऐसे सीज आप खोज निकालेंगे कोई नई आइडिया आपको आएगी जिससे आपको आगे बढ़ने में मदन मिलेगी और जोब वगरे चेंज करना है तो आप जोब चेंज कर सकते हैं तो आप जो है अपरेल से पहले आपको भी ध्यान देना है कि जोब चेंज नहीं करना है करना है तो मई से करना है और हाँ जो लोग IIT सेक्टर से जुड़े हुए हैं वो मई तक बहुत अच्छी सफलता उनको मिलेगी और बिजनेस वगरे में बहुत अच्छा सफलता देखने को मिल रही है और खान पान से जुड़ा हुआ है अगर कोई व्यवसाय कर रहे हैं वो लोग एक मई से बहुत कि आदनी मतलब देखने को मिलेगी अब वो लोग जो राजनेती से जुड़े हुए हैं इग्यारहवे में हैं राहु और राहु सस महापुरिश योग बना रहे हैं जो बेहत सुभ योग होता है प्रशिदी देता है धन देता है व्यक्ति को मान सम्मान देता है अप्रेल के बाद आपको शंतान प्राप्ति का योग भी दिखाई दे रहा है तो यह है आपके लिए खुसकबरी और इस बात को आपको ध्यान जरूर देना होगा परिवार का सुख मिलेगा भूमी भवन वाहन का सुख भी आपको इस साल मिल सकता है आप अपने मतलब नौकरी कर रहे ह चाहते हैं कि पैसे जोड़कर अपना घर हो तो वो सब आप कर सकते हैं रासी के पांचवे भाव में जो है रासी का जो पाजवा भाव है उससे हम सिक्षा को देखते हैं तो सिक्षा भी आपकी बहुत अच्छी है साफ्ट वेयर साइंस है टेकनोलोजी है ऐसे बहुत अच्छा मौका मिलने वाला है और हाँ अपरेल तक आप अपने श्वास्ते का जरूर ध्यान दीजेगा विसेश कर ये छोटी मोटी समस्त्याएं आपको आती रहेंगी जैसे सर्दी जुकाम इस तरह की दिक्कतों से आपको बचके रहना होगा तो आगर आपके माता पिता को किसी भी तरह की दिक्कत है तो उनकी देख रेक करिएगा विसेश कर माता पिता का ध्यान जादा रख लेंगे तो परिवार में सुकसांती बनी रहेगी अपरेल तक जिनके विवाह की इक्षा है वो भी पूरी होती हुई नजर आ रही है तो जो लोग बिना विवा उनके विवाह की योग भी बने हुए है और यदि पूरे साल में कहें तो यह जो चार महीने हैं उससे अच्छा माई के बाद आपको देखने को मिलेगा आपको प्रेम मिलेगा अपनत्व मिलेगा पैसे मतलब सब मिला कर देखें तो अच्छा ही है हां खर्च जादा होगा जिससे थोड़ा सा मन दुखी रहेगा क्योंकि कमाई के बाद आप कुछ बचा नहीं पाएंगे तो थोड़ा सा वो दिक्कत की बात है अगर पूरी साल की हालत बताएं तो एक माई के बाद आपको भागे पूरा-पूरा साथ देता हुआ नजर आ रहा है तो यह है आपकी 80 का हाल अब बात करते हैं मिथ 80 का हाल शनी की दृष्टी जो है वो आपके लाप बाव में है तो क्या होगा बेवसाय में सफलता मिलेगी स्कूल ट्यूशन कॉलेज इस तरह की चलाने वाले लोगों को इस साल बहुत अच्छा लाप देखने को मिलेगा धातू का काम करते है तो भी आपको लाप देखने को मिलेगा और जन्वरी से आपके लिए समय विसे सुबस चालू हो रहा है धाया चल रही थी तनाव बहुत जादा बन गया था तो वो दूर होगा स्वास्त अच्छा रहेगा करियर में यदि बदलाव करना चाहते हैं तो इस वर्स कर सकते हैं संतान प्राप्ति का योग दिखाई दे रहा है स्थान परिवर्तन करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं अच्छा कहसा समय आपके लिए चल रहा है अब चलिए बात कर लेते हैं आपकी व्योशाई की तो व्योशाई आपका बेहत बहुत सुब रहने वाला है आप अपने इस चीज़ को सुब बनाने के लिए आप अपने जीवन में शमस्याओं से मुक्ती पाने के लिए हनुमान जी के पोजा करते रहें। वो आपके तीसरे और नौम भाव में रहने वाले हैं। अब उससे क्या होगा तो इसके वज़ा से आपको जीवन में उन्नती देखने को मिलेगी। आप उन्नती करेंगे। और ये भी संबह है कि राहू के नौम भाव में होने के वज़ा से आपको यात्राएं करने का मौका म जब शाणी दूस्ति का परीवार वालों का शाथ मिलेगा शाट से यदि किसी टरह की समस्य चल रहे थी तो वह देखेंगे कि धीरे-धीरे दूर होती नजार आ रही है और इस रासी यानि कि करक रासी के लोगों को क्या समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है तो इस रासी के लोग जो ब्यवसाय करें दिमाग के साथ करें उसको सोच समझ कर तब जाकर उसमें पैसे लगाए या फिर कोई भी पार्टनर से थोड़ा दिमाग लगा कर उसके साथ ब्यवसाय करें इस रासी के लोग जो हैं वो साजेदारी व्याला व्यावसाय अगर कर रहे हैं तो साजेदारी में थोड़ी सी परिशानी आ सकती है आपके पार्टनर जो हैं वो आपको चीट कर सकते हैं आपको धोका दे सकते हैं आपके प्रॉफिट में थोड़ा सा ये दिक्कत कर सकते हैं तो ये चीजे हम ज बीत हो जाएगा आप अपको अपने करियर से अशंतुष्टी नजार आने यानि जहां भी हैं जिस नौकरी में हैं जिस ब्यावसाय में हैं थोड़ा सा आपको जून के बाद दिक्कत देखने को मिल सकती हैं ब्यावसाय करते हैं तो थोड़ा सा देखेंगी कि नुकसान होने लगा हैं चीजे हमारे पक्षमें नहीं रहने लगी है और पैसे रुपे की बात करें तो बैसे कैसे बचा पाएंगे तो लब ही है कोई दिक्कत नहीं है और ये चीज़े ध्यान रख लें कि अगर आप कुछ बचा पाते हैं तो उसको कुछ धार्मिक कामों में भी लगाएं ये चीज़े ध्यान रखेगा चलिए अब देख लेते हैं सिंगरासी का हाल अप्रेल तक आपकी अनुकूल समय रहेगा आपकी अनुसार चीज़े होने लगेगी क्योंकि जब ब्रहश्पती आपके नौन भाव में इस्तित रहेंगे तो यह भाव जो है आध्यात्मिक प्रगती कराता है धन लाब कराता है और व्यक्ति को खुश रहने में बहुत मदद मिलती है और यदि व्यवसाय में है तो प्रमोशन होता है स्थिर्टा बनी रहती है तो आपके लिए अप्रायल तक यह समय विसेज सुबह है शुक्सम्रिद्धी खुसियान लेकर आने वाला है ये शाल तो किसी भी तरह से यदि ग्रहूं की कोई महादसा अंतरदसा नहीं चल रही है तो ये रासी फल आपके लिए पूंडतया फली भूत होगा मई दो हजार चोबिस से आपके दसंभाव में कूचर कर जाएंगे ब्रहाश्पती जो कि आपको जीवन में उतार और चढ़ाओ थोड़ा सा देखने को मिल सकती है इस अवदी में आप अपने जीवन स साथी से और परिवार की लोगों से थोड़ा सा ब्यवस्थाएं बना कर चली मतलब कहूं तो बोल चाल और थोड़ा से इनकी बातों को इग्नोर करते हुए चलेंगे तो बस जीवन आपका अच्छा रहेगा और सनी पहले से ही आपके श्यक्तमभाव में बैठे हुए हैं त करियर के लिए भी जाना जाता है तो आपको करियर में भी थोड़ा सा ब्रहम की इस्तित्या होगी तो घबराएं नहीं बस चीजों को पारदर्सिता के साथ देखते रहे हैं चीजिया आपके शाथ अच्छी होने लगेगी अब अगली चीज आपको बता दू दोस्तों तो आपको यह ध्यान देना जरूरी है कि नौकरी में थोड़ी सी आपको परिशानी आ सकती है रिस्ते में थोड़ा सा खटाज देखने को मिल सकता है और जो लोग ब्यौसाइक कर रहे हैं थोड़ा सा उनको नुकसान उठाना पड़ सकता है क्योंकि सप्तम भाव का स्थनी उतार चड़ाव की कंडिशन बनी रहेगी और रिस्तों में थोड़ा सा कड़वा हटा सकती है तो आप सब कुछ ध्यान रखे बस आपके लिए यह साल अच्छा होने वाला है करन्या की बात कर लेते हैं दोस्तों तो करन्या रासी को क्या ध्यान रखना है यह चीज़े आप सम डीवन में चल रहा है और आप काफी परेशानी महसूस कर रहे है तो पिछले सालों के अपक्षा शो कहें तो यह साल आप के लिए ठीक ठाक ही जाएगा पिछले साल के अपेक्षा यह साल आपके में रहने वाले हैं और सनी की इस्तिती जो है आपके लिए ये शुभ बानी जाएगी और ब्रिहस्पती जो है वो एक मई 2024 से आप अपने जो व्योसाय हैं करियर हैं उसमें बहुत अच्छा कर पाएंगे आपको नौकरी नहीं मिल रही थी तो वो मिलेगी अगर नौकरी कर रहे हैं तो प्रमोशन के योग दिखाई दे रहे हैं और आप आत्म संतुष्टी आपको होगी संतुष्ट रहेंगे कि मैं जो कर रहा हूं अच्छा कर रहा हूं और छटे भाव में शनी की उपस्तिती इस वर्स आपको करियर और भविसे के संदर में बहुत अच्छा परिडाम देगी एक मई दो हजार चोबिस से ब्रिहश्पती की स्तिती आपको अपने करियर अपने धन अपने जो संबंध है आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है 29 जून से आपको 15 नवंबर तक शनी की जो बक्री चाल है उससे थोड़ा सा सावधान रहना होगा यानि की चीजों को थोड़ा सा सोच समझ के करना होगा और सनी की यह इस्तिती आपको शारीरिक द्रिष्टी से बहुत जादा लाप की राशी बताई गई है और 2024 के अनुशार इस राशी के लोगों को आर्थिक इस्तिती अनुकूल रहेगी यानि पैसों के अनुलिये जो उठा पड़कती उसमें काफी आपको आराम देखने को मिलेगा और ब्रिहश्पती 2024 अपरेल 2024 से आपके शात्मे भाव में रहने वाल तो आपको शुब आउसर में देखने को मिला था जबकि आपने 2023 में काफी संगर्स देखा है इसमें कोई भी दो राय नहीं है चलिए अब क्या करना है देखिए 2024 में आपको धेरू शुब आउसर मिलेंगे लाव मिलने के संकेत दिखाईजे रहें इस वर्जो है छटे और 12 भाव में राहू और केतु की उपस्तिती भी है तो अच्छे लाव और अच्छी कमाई आपको देखने को मिलेगी और यदि आप 2030 के तुलना में देखें तो ये साल आपके लिए बहुत अच्छा और लाव के अउसर लेकर आने वाला है आपको जीवन में सांदार इस बार धन का प्रवाह देखने को मिलेगा आप इस साल जो है वो धन बचा भी पाएंगे केवल कमा नहीं पाएंगे बचा पाएंगे धन लाप के दृष्टी से तो बहुत अच्छा और सुब साल रहने वाला है ये साल पूरी तरीके से कहूं तो आपकी उपर महरवान है बहुत अ आपके अनुकूल है कोई अंतर दसा महा दसा नहीं चल दिये तो बस समझे ये साल आपके लिए बिहत भागे साली होने वाला है आपको आत्मसंतुष्टी मिलेगी 29 जून 2024 से 15 नौमबर 2024 तक की अवधी में सनी बक्री रहेंगी और सनी की चाल आपके लिए अनुकूल नहीं तो ऐसे में आपको अपनी शंतान के बारे में सोचना है और आपनी सारेरी किस्तिती के बारे में सोच समझ कर आगे बढ़ना है बस इतना ध्यान रक लीजे आगे बढ़ जाईए ब्रिश्चिक रासी आठवी रासी है और इसे जलतत्व की रासी कहा गया है ब्रिश्चिक रासी दो हजार चोबिस के अनुसार इस रासी के लोगों को काफी फलदाई परणाम मिलने वाले हैं पिछले वर्स की अपिक्षा आपको मेहनत तो कड़ी करनी पड़ेगी परंतु शफलता देले वाला वर्स है नामुम्किन सेजे भी इस बार मुम्किन होती भी नजार आ रही हैं आप जो कुछ भी करेंगी कड़ी मेहनत करके उसका फल आपको अवश्य मिलेगा एक मई दो हजार चौबिस से सब्तम भाव में ब्रिहश्पती रहेंगी जो कि आपको बहुत अच्छी नौकरी रोजगार के आउशर देने वाले हैं मनोकामनाओं की पुर्थी होगी यदि विवाह योग्य हैं तो इस साल विवाह के प्रस्ताव आएंगे और वो प्रस्ताव आपको पशंद होंगे आपका आत्मबिश्वास भी बड़ा रहेगा और इसके हद पर आप हर सफलता हासिल करेंगे पांच में 11 भाव में राहू और केतू रहेंगे और इस वर्ष जो है आपको बहुत अधिक सफलता के साथ काम्याबी भी मिलने वाली है और पंच भाव में राहू के उपस्तिती आपको अप्रत्यासित रूप से मतलब बिना जितना आप सोचे नहीं होंगे उतना लाप्रदान कराएगी पैतरिक शंपत्ती यदि कोई विवाद में थी तो वो इस साल फाइनल होने के असार है आपको पैतरिक शंपत्ती से लाप भी मिलेगा 29 जून 2024 से 15 नमंबर 2024 के बीच सनी वक्री होने वाले हैं और यह टाइम आपके लिए काफी अच्छा रहने वाला है आप अपने जीवन से आराम से अपने जीवन का जो खुसियां आएंगी उनका अनुभाव करेंगी शुक्र की यह जो अवधी है वो आपके लिए अनुकूल रहेगी तो सब मिलाकर यदी मैं व्रिस्तिक रासी वालों की बात कहूं तो पिछले वर्स यानि 2024 के पिक्षा यह वर्स सफलता देने वाला है कड़ी मेहनत तो आप से कराएगा निश्चित कराएगा यदी आप किसी काम में हैं और सोच रहें कि आराम से आपको धन लाब हो जाए तो ऐसा नहीं होगा मेहनत इस वर्स जो है आपको ज़्यादा रहेगी परन्तु हाँ मेहनत के बाद भी आप शफल होंगे यह बहुत अच्छी और खुशखवरी वाली बात है यह आपको ध्यान रखना है चलिए अब बात कर लेते हैं धनू की धनू रासी जो है वो नौई रासी है आपको पता है और इस साल यानि के दो हजार चोबिस के अनुसार अप्रेल के महीने के अंत तक आपको बहुत अच्छे और सुब परेडाम मिलने वाले हैं इस दोरा ब्रहस्पती आपके पंचवम भाव में यानि पांचवे घर में रह और ये आपके दस्वें भाव में विराजमान रहेंगे सनी जो है आपकी चंद्र राशी से तीसरे भाव में रहेंगे और ये जो है करियर का भाव है ये आपकी करियर में काफी लाब देने वाला है धनू राशी के लोगों को नौकरी के संबंध में विदेश जाने का भी मिल सकता है तो जो लोग वीदेश जाने के लिए परिशान थे बहुत अच्छा समय है थोड़े प्रयास में भी आपका यह सपना पूर्ण हो सकता है नए नए औसर मिलेंगे नौकरी के लिए अगर आप प्रयत नसिल थे तो वो चीजें पूर्ण होने वाली है आपके जीवन म उसमें उत्थान देखने को मिलेगा इस रासी के लोग जो है वो यदि व्यवसाई कर रहे हैं तो उन्हें 2024 में यह व्यवसाई लाब देने वाला है चाहे आप छूटा रहड़ी पट्री वाले हैं या बड़े व्यवसाई हैं इस वर्स व्यवसाई से कोई सिकायत नहीं रह आप अपने व्यवसाई को और अच्छा और बढ़ा करने के लिए आप अपने को टकर देने वाले लोगों से आप खुद आगे करने के लिए अपने व्यवसाई को डीप समझे और उसको आगे बढ़ाने की पूरी-पूरी कोसिस करें तो वर्सिक रासीफल 2024 के अनुसार इस साल जो है धनुरासी के लोग यदि करियर में सफलता चाहते हैं तो प्रयास और बेहनत भी उन्हें जरूर करना होगा विदेश जाना चाहते हैं तो बस थोड़ा प्रयास करेंगे और इस साल आपका यह सपना पूर्ण हो जाएगा और आप अपने जीवन में शंतुष्टी का अनुभाव करेंगे यदि आप अपने करियर या फिर नौकरी को लेकर कोई नए दिसा की तलास कर रहे थे तो वो दिसा आपको मिलेगी इस साल आप धन की जो बचत होगी वो करते फिर नजर आ रहें बचा पाएंगे ऐसा नहीं होगा कि जितना कमाय सब खर्च हो जाए इस बार आप बचाने में भी शक्षम रहेंगे जीवन आपका आराम से चलेगा यानि कि पूरी तरह से ओवरहाल बता दूँ तो जीवन आराम से चलेगा खुसियां आएंगे किसी भी तरह की दिक्कत नहीं है जो दिक्कत ही मैंने आपको बता दिया कुछ विसेस छेत्रों म सनिदेव की रासी आप सभी को पता है तो दोजार चोबिस के अनुशार आपको इस बात का इसारा मिल रहा है कि यह साल जो है मकर रासी वालों के लिए बेहत सुब रहने वाला है क्योंकि पिछले कई सालों से आप काफी शंगर्स कर रहे हैं काफी मेहनत कर रहे हैं इस साल जो है ''Briheshpati, Rahu Ketu' Ms. आपके लिए बहुत अन्कूल इस््थित्या मना रही है इसके लावा इस वर्ण आपकी शनी की साड़े-साति का यओ अंतिम चरण अंतिम चरण मतलब कई लोग प्रश्न चरण करेंगे अंतिम चरण मतलब और स्तनी आपके दूसरी घर में विराजमान होंगे राहू केतु तीसरे और नवे भाव में रहेंगे जोचकी जोतिस के अनुसार काफी अनुकूल इस्तिती मतलब अच्छी इस्तिती आपके लिए मानी जाती है और विहस्पती एक मई दो हजार चौबिस से आपके पांचव भी लाब मिलेगा क्या मिलेगा इससे आपको आत्म विश्वास बढ़ेगा भागे का साथ मिलेगा जो लोग विदेश यात्रा करना चाहते हैं उनके लिए भी खुसी का समय आप कर सकते हैं थोड़े प्रयास में भी आपका इस अपना पूर्ण हो सकता है इसके अलावा शं सफलता मिलेगी नए उसर मिलने वाले हैं और 29 जून 2024 से 15 नॉवंबर 2024 की ओधी के दवरान आपको शनी बक्रीव होने वाले हैं और यह जो है सनी की रासी है इसने आपको यह समय और अच्छा अनुकूल परडाम देगा बात कर लेते हैं कुम्ब राशी की तो कुम्ब रासी अथक परिश्रम करना पड़ सकता है यह साल जो है आपको पहले ही बतादू मेहनत तो कराएगा लेकिन सब कुछ देगा तो क्या करना है आपको शाति आर्तिक पक्ष के लिहाज से यदि देखा जाये तो पैसे कमाने में आप शफल होंगे कुछ समस्याओं का सामना करना करन तो इस रासी के लोगों को करियर में कुछ बदलाव देखने को मिलेगा कुछ लोगों के लिए यह करियर का बदलाव काफी लावप्रद भी होगा परन्तु कुछ की जिनकी की किसी भी ग्रह की महादसा अंतर दसा चले उनको थोड़ी दिक्कत महसूस होगी चानी प्रथम मध्य और अंतिम तो आप इस साल जो है मध्य चरण में रहने वाले हैं और ब्रहस्पती दो हजार चौबिस के अंतर तक आपके तीसरे भाव में रहेंगे और आपको अनुकूल परिडाम नहीं मिल पाएंगे तो वर्ड्स दो हजार चौबिस में आपको बता दू कि परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है इस वर्स आपको नौकरी के शमन्द में यात्राएं करने का मौका मिलेगा और ये पूरी संभो है कि यात्राएं जो होंगी आपको चुनोती पूंड़ रहने वाली है इस वर्स आप धन संचित करने का प्रयास तो बहुत करेंगे लेकिन मन मुताबिक धन संचे नहीं कर पाएंगे कुल मिलाकर अगर मैं आपके लिए बताऊं तो आपको धन से जुड़ा हुआ कोई फैसला लेना हो सोच समझ कर लेजिएगा क्योंकि आप यदि कहीं निवेस करेंगे तो बहुत फाइदा नहीं मिलने वाला है 29 जून 2024 से 15 नॉमबर 2024 की अवधी तक शनी वक्री रहने वाली हैं और यह समय आपके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा तो यह बच के रहिएगा समझ के रहिएगा लिख लेजे डायरी में इस चीज़ को थोड़ा सा सनी की उपाए वगरे आपको करना होगा इस दवरान आपके जीवन में थोड़ा जो फाइदे की इस्तिती थी उसमें कभी आएगी और यह स्वास्तिस में भी शमस्या आएंगी जिसे के पायर वगरे में थोड़ा सा ध्यान रखेगा में की बात कर लेते हैं दोस्तों तो में जो है अंतिम राशी बारहवी रासी है और यह जल तत्व की रासी है इस साल 2024 में सनी जो है वो आपके रासी के संबंद के बारहवी भाव में रहने वाले हैं बारहवा भाव मतलब ब्याय भाव और यह साड़े साती के सुरुआती चरण को दिखा रहा है यहां से सनी की साड़े साती आपको जनवरी से जनवरी से सुरू हो चुकी है और प्रिहस्पती एक मैई 2024 से आपके तीसरे भाव में रहेगा जिस से चलते आपको जीवन में धन इनका प्रवा बहुत अच्छा नहीं हो पाएगा रुत रुक रुक करके पैसे आएंगे घर्चे थोड़ा जयादा हो चाहँ कर भी आपको रूक करेंगे पैसे लेकिन रूक नहीं पाएंगे रहू जो है वो प्रथम भाव में यानि प्रथम घर में रहेंगे के तो साथ में घर में रहेंगे जिससे रिस्तों में भी कुछ परिशानिया मनमुटाव खटास आएंगी परिवारी क्रिस्ते, पति-पत्नी के रिस्ते या फिर आप अन्मेरेड है आपका कोई अफेयर है तो इससे भी आपको थोड़ा समहल का रहना है, चीजों का ध्यान देना है, मीन रासी के लोगों को नौकरी से संबंदी थोड़ी परिशानी उठाना पड़ सकता है, परिस्तितियों के चलते आप आउसर को हाथ से गमा सकते हैं, तो नजर रखें 2024 में मौका मिलते ही चीजों क को समझें, आप टाइम नवगवाय ध्यान रखें, और आपको नौकरी के उसर को आप अपने हाथ से जाता हुआ देखेंगे, तो प्रयास ये बताने का है कि आप अपने चीजों में थोड़ा ध्यान रखें, और स्वास्ति के दिक्कतों में जैसे कि आपको आँखों में ज प्रारंब हो ही चुकी है, आप जानते हैं कि जनवरी 2023 से ही प्रारंब हो चुकी है, इसलिए आपको चौबिस में भी इसके लिए थोड़ा सा सावधान रहना होगा, इस रासी के लोगों को नौकरी के आरंब में भी आप देखेंगे ट्रांसफर वगरे का योग बन रहा है या फिर आप जहां हैं वहां से स्थान परिवर्तन का योग भी दिखाई दे रहा है, आपको अपने श्वास्त का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा, जो मैंने पिछले विमारियां बताई, उसका ध्यान आपको जरूर रखना होगा, और आज इस बार जो है, आपको उपर भी काम करने की अवश्यक्ता है, क्योंकि ये भूलिये मत के शाड़े साती आती है, तो ऐसा नहीं कि आपको तोड़ के जाती है, बहुत कुछ सिखा के जाती है दोस्तों, एक तरीकी से जब जिद्धी बच्चे को हम कंट्रोल में करना चाहते हैं, तो पहले उसको पन आ रहा है, तो घबराईए नहीं, इन चीजों को चलने दीजे, जैसे चल रहा है, वैसे चलने दीजे और रही बात उपायों की, तो वो तो मैं आपको आगे आने वाले किसे वीडियो में जरूर बताऊंगे, सनी की वक्री चाल से आपको लाब जरूर होगा, लेकिन ये चा लाइक करिए, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेजे, और हाँ दोस्तों, इंस्टाग्राम, फेस्बूक पर मुझे फॉलो करना चाहते हैं, तो कर लेजे, और मुझसे कुंडली दिखाना चाहते हैं, तो केवल और केवल मेरे यही नमबर है, जिससे आप मुझसे कुंडली दिखाने के लिए संपर्क कर सकते हैं, धन्यवाद हरार्मा आदेव,